नमस्कार दोस्तों, आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ड्रग्स रैकेट मामले में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने अपने ही दो अफसरों पर एक्शन लिया है। मुंबई NCB के दो अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है। उन पर शक है कि कॉमेडियन भारती सिंह, उनके पति हर्ष और दीपिका पादुकोण की मैनेजर करिश्मा को बेल दिलवाने में इनका रोल संदेहास्पद रहा है। इसके अलावा NCB के वकील के रोल की भी जांच की जा रही है, क्योंकि जब इन स्टार्स की बेल को लेकर सुनवाई होनी थी तब वकील ही पेश नहीं हो पाए थे, जिसके कारण NCB का पक्ष नहीं रखा गया। इन दोनों ही अफसरों पर विभागीय जांच का आदेश दिया गया है। आपको बता दें कि बीते दिनों NCB ने कॉमेडियन भारती सिंह के घर से छियासी दशमलव पाँच ग्राम गांजा बरामद किया था, जिसके बाद भारती को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेजा गया था। जब भारती ने अदालत में बेल की गुहार लगाई तो उन्हें आसानी से जमानत मिल गई, क्योंकि NCB का कोई अधिकारी या वकील कोर्ट में मौजूद नहीं था। ऐसा ही फिल्म अभिनेत्री दीपिका पादुकोण की मैनेजर करिश्मा प्रकाश के साथ हुआ, जहां कुल एक दशमलव सात ग्राम हैश बरामद हुआ था। जब करिश्मा ने अग्रिम जमानत की अर्जी डाली तब भी NCB का कोई अधिकारी कोर्ट में नहीं था, तो बेल मिल गई। अब NCB की ओर से एनडीपीएस कोर्ट में याचिका दायर की गई है, जिसमें भारती सिंह और हर्ष को मिली बेल को चैलेंज किया गया है। गौरतलब है कि फिल्म अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद से कई एजेंसियों ने मुंबई में डेरा डाला हुआ है। केस की जांच के दौरान ड्रग्स से जुड़ी बातें सामने आई थी, जिसकी कड़ियां अभी तक जुड़ती जा रही हैं। अभी तक NCB कई film stars, TV stars, production कंपनियों के जुड़े लोगों से पूछताछ कर चुकी है। तो दोस्तों, ऐसी खबरों को जानने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं ताकि अगली खबर की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाए।